अब देखिए जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है वह है विश्व की प्रमुख कंपनी की सीईओ से रिलेटेड। तो ये आपके एग्जाम में एक आध क्वेश्चन आपका बन जाता है, जैसे railway group D last time आप एग्जाम देखेंगे तो उसमें पूछा गया था। एक तरफ इसमें कंपनीज दी हुई है और दूसरी तरफ यहाँ पर सीईओ हैं। जैसे कि एप्पल कंपनी है और एप्पल के जो सीईओ हैं वर्तमान में वो टिम कुक हैं। माइक्रोसॉफ्ट जो इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में सत्या नाडेला है। एडोब जो आप यूज़ करते हैं ये है शांतनु नारायण इनके सीईओ। कोका कोला जो है कंपनी इसके सीईओ हैं जेम्स क्विंसी। टाटा सन्स के यहाँ पर जो सीईओ हैं वो हैं एन चंद्रशेखरन। ओला कैब आपने सुनी होगी और ओला कैब में शायद आपने बुकिंग भी की होगी, तो ओला कैब के जो सीईओ हैं वो हैं भाविश अग्रवाल। उबर कैब के कौन है? दारा खोसरोशाही। एयर इंडिया के कौन है? प्रदीप सिंह खरोला है वर्तमान में। पेप्सिको के कौन है? रेमन लागूवार्ता। बीएसएनएल जो कंपनी है उसकी वर्तमान में सीईओ हैं परवीन कुमार पुरवार। मास्टर कार्ड की अजय पाल सिंह बंगा हैं और हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड की वर्तमान में सीईओ कौन है? संजीव मेहता हैं। सोनी जो कंपनी है इसके सीईओ केंचिरो योशिदा हैं और सैमसंग कंपनी जिसका आप फ़ोन यूज़ करते हैं, लैपटॉप यूज़ करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका आप यूज़ करते हैं, सैमसंग कंपनी के सीईओ वर्तमान में किम ह्योन सुक, कोह डोंगजिन और किम की नाम है। नोकिया कंपनी के पेक्का लुंडमार्क हैं, एचपी के डियॉन वेस्लर हैं, एयरटेल के गोपाल वित्तल हैं। वोडाफोन आइडिया जिसका नया नाम आपसे पूछेगा तो वी आई इसका नया नाम हो गया है और इसके जो सीईओ हैं वो है रविंद्र टक्कर। टीसीएस के वर्तमान में सीईओ कौन है? राजेश गोपीनाथ हैं और इन्फोसिस के वर्तमान में सलिल पारेख हैं। चलो आगे यहाँ पर आता है वॉलमार्ट। वॉलमार्ट के जो वॉलमार्ट इंडिया है इसके सीईओ समीर अग्रवाल हैं। अल्फ़ाबेट इंक जो है इसके आपका जो सीईओ है जिसे गूगल भी बोलते हैं, इसकी वर्तमान में सुंदर पिचाई हैं। आईबीएम की देखेंगे तो आईबीएम के वर्तमान में सीईओ अरविंद कृष्णा हैं और अमेज़ॉन के एंडी जैसी हैं। फ्लिपकार्ट के कल्याण कृष्णमूर्ति हैं, ईबे के जैमी या नोन है। स्नैपडील के कौन है? कुणाल बहल हैं और यूट्यूब जिसको आज के टाइम पे हम सब यूज़ करते हैं इसके सीईओ हैं सुसन वोजसिस्की और ओएलएक्स इंडिया के सीईओ कौन है? गौतम ठक्कर हैं। अली बाबा जो कंपनी है, अली बाबा कंपनी के सीईओ डैनियल झांग हैं। फेसबुक के वर्तमान में जो सीईओ हैं वो मार्क जुकरबर्ग हैं और फेसबुक जो कंपनी है इसका नया नाम यहाँ पर मेटा हो गया है, ये भी आपको याद करना है। चलो नेक्स्ट यहाँ पर आपका है आता है क्या? इंस्टाग्राम। नहीं, उससे पहले है आपका ट्विटर। जैक डॉर्सी, जिसके आज ट्विटर बहुत ज़्यादा सबकी लाइफ में सभी से यूज़ करते हैं और गवर्नमेंट से अगर हमें अपनी बात पहुंचानी हो तो ट्विटर सबसे इम्पोर्टेंट आज का जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो बना हुआ है। ट्विटर के वर्तमान में सीईओ जैक डॉर्सी हैं, व्हाट्सएप के सीईओ will Cathcart हैं, इंस्टाग्राम के सीईओ कौन है? एडम मोसेरी हैं और विप्रो के सीईओ थियरी उडेला पोर्ट है। मिंत्रा जिससे आप शॉपिंग वगैरह करते हैं, इसके अनंत नारायण हैं। डेल कंपनी जो है इसके सीईओ माइकल डेल हैं। बीएमडब्ल्यू कंपनी के जो सीईओ हैं वो हेरोल्ड क्रिएगर हैं। गूगल क्लाउड के प्रमुख और एशिया प्रशांत में, देखिए गूगल क्लाउड जो है ना इसके एशिया प्रांत में जो प्रमुख हैं वो हैं करण बाजवा। हार्ले डेविडसन के कौन है? माथेयू एस लेवाटीच हैं। याहू के सीईओ जिम लेसॉन हैं। विकीपीडिया के जिमी वेल्स हैं और IT India ITC India जो है इसके प्रमुख कौन है? इसके सीईओ हैं योगेश चंद्र देवी सर। तो ये कुछ कंपनियां और उनके सीईओज आपने देखे हैं। अब यहाँ पर चलेंगे हम कि प्रधानमंत्री को प्राप्त सर्वोच्च पुरस्कारों से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है। और हाल ही में भूटान ने भी, आपका याद रखना कि 2021 में भूटान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने अपने देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से यहाँ पर क्या करा है, सम्मानित करा है। मैंने जो शॉर्ट वीडियो आपको अभी हाल फिलहाल में दिया था उसमें मैंने आपको इस सारी चीज़ें बताई हुई हैं, उसके डिस्क्रिप्शन में लिखी हुई हैं, आप उसे एक बार देखिएगा। 12-13 मिनट का वो छोटा सा वीडियो है। तो देखो अभी तक जो प्रधानमंत्री जी को अवार्ड मिल चुके हैं उनके बारे में यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं जो स्टार्टिंग करती हूँ, सबसे पहले आपको नोट करना है कि प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी, इनको अभी हाल ही में एक दो दिन पहले ही 2021 में भूटान ने क्या करा है, भूटान ने अपने देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। और इसकी जो सूचना है ना उनकी भूटान के प्राइम मिनिस्टर लोटे सेरिंग ने दी थी। किसने दी थी? लोटे सेरिंग ने इसकी यहाँ पर क्या करी थी, घोषणा करी थी। और आपका जो पुरस्कार है वो है नगदग पेलजी खोरलो। तो इस पुरस्कार का नेम भी आपको यहाँ पर याद रखना है, नगदग पेल खोरलो। ठीक है, तो I hope कि आपको ये याद होगा, हो जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं बाकी 2016 से लेकर के 2020 तक कौन-कौन से अवार्ड मिले हैं। 2021 का आपने देख लिया है। Order of Abdul Aziz Al Saud पुरस्कार ये 2016 में सऊदी अरब ने दिया है। अमीर अमानुल्लाह खान पुरस्कार 2016 में अफ़गानिस्तान ने दिया है। सियोल शांति पुरस्कार मिल चुका है 2018 में दक्षिण कोरिया ने दिया है। ग्रैंड कॉलर अवार्ड 2018 में दिया गया है फ़िलिस्तीन के द्वारा। Champion of the earth award दिया गया है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2019 दिया गया है Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा। The King Hamad Order of the Renaissance दिया गया है 2019 में बहरीन के द्वारा।
ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड 2019 दिया गया है यूएई संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। Saint Andrews the Apostle award 2019 दिया गया है रूस के द्वारा। फिलिप कोटलर अवार्ड कब दिया गया है? 2019 में दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया है? Kellogg school of management. देखिएगा वो आपसे ईयर पूछ सकता है और अवार्ड का नेम पूछ सकता है या किसने दिया ये पूछ सकता है, किसे दिया ये पूछ सकता है। तो चार तरीके से यहाँ से संभावना है कि आपके क्वेश्चन बने। चलो नेक्स्ट है कि rule of Nishan Izzuddin Izzuddin award 2019 किसे दिया गया है, किसने दिया है? मालदीव ने। किसे दिया है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। कब दिया है? 2019 में। कौन सा अवार्ड दिया है? Rule of Nishan Izzuddin award. Legion of Merit award 2020 आपका दिया गया है किसके द्वारा? अमेरिका के द्वारा दिया गया है। किसको दिया गया है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को यहाँ पर दिया गया। चलो भाई अब 2020-21 में जो यहाँ पर मुख्य अतिथि रहे थे उन्हें देखेंगे। 2020 में इकहत्तरवां हमने स्वतंत्रता दिवस मनाया था, जिसमें ब्राज़ील के प्रेसिडेंट जायर बोल्सोनारो परेड में असम की झांकी को यहाँ पर आए थे और इन्होंने परेड में असम की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी घोषित किया था। और 2021 में आपको पता है कि हमने बहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया था, लेकिन कोविड के कारण यहाँ पर कोई भी विदेशी अतिथि नहीं थे। और यहाँ पर जो परेड हुई थी, इस परेड में जो 2021 में सर्वश्रेष्ठ झांकी घोषित किया गया था वो उत्तर प्रदेश की झांकी, जिसमें अयोध्या राम मंदिर की ये झांकी थी। तो ये आपको नोट करना है, कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन बना है। अब देखो भाई, भारतीय नोटों के रंग और उनके ऊपर छपे चित्र कई बार पूछे जाते हैं। छप देखिए कलर इतना नहीं पूछा जाता है, लेकिन लेकिन जो चित्र है ना इसके ऊपर छपा हुआ, ध्यान से नोट। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आप क्या करेंगे, दस रुपये का नोट लेंगे और उस दस रुपये का नोट का कलर देखेंगे, यार इसका कलर कैसा। अगर आपने चॉकलेट खाई है तो आप देख रहे होंगे कि उसमें जो कलर है ना वो कैसा है, चॉकलेट ब्राउन कलर है। और इसमें जो छपा हुआ है वो कोणार्क का सूर्य मंदिर छपा हुआ है। और कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है ये कहाँ पर है, उड़ीसा में है। बीस रुपये का नोट उठाइएगा और उसका जो कलर आप देखेंगे वो हरित पीला, हल्का मतलब आपको हरा भी मिलेगा और येलो भी कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा, हरित पीला कलर है। और एलोरा की गुफाएं इसमें छपी हुई हैं। और पचास रुपये का नोट देखेंगे तो वो आपका फ्लोरोसेंट ब्लू कलर है, उसका कैसा है, फ्लोरोसेंट ब्लू कलर है। और हम्पी का पत्थर से बना रथ उस पर बना हुआ है।
अब देखो आपको याद करना है तो क्या करना है, इन नोटों को पकड़ना है, उनको याद, उनको देखना है, फिर याद हो जाएगा आपको। हंड्रेड रुपये का जो नोट है ना वो लेवेंडर कलर का है और इसमें जो पूछा गया है ये वाला कि इस पर किसका चित्र बना हुआ है, रानी का वाव बना हुआ है। टू हंड्रेड रुपये का जो आपका नोट है वो ब्राइट येलो कलर का है और इसमें सांची का स्तूप बना हुआ है। फाइव हंड्रेड रुपये का जो नोट है वो स्टोन ग्रे कलर का है और इस पर लाल किला छपा हुआ है। और टू थाउजेंड का जो नोट है वो मैजेंटा कलर का है और इस पर है मंगलयान। तो एक बार फटाफट टेन रुपये के नोट पर क्या छपा है, कोणार्क का सूर्य मंदिर। ट्वेंटी रुपीज़ के नोट पर एलोरा की गुफा, फिफ्टी पर हम्पी का पत्थर से बना रथ, हंड्रेड पर रानी की वाव, टू हंड्रेड पर सांची स्तूप, फाइव हंड्रेड पर लाल किला, टू थाउजेंड पर मंगलयान। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। चलो अगला यहाँ पर आपका जो सब टॉपिक है वो है भारत एयरलाइंस और उनके प्रमुखों से रिलेटेड और उनका हेडक्वार्टर। तो देखो यहाँ पर जो एयर, एक तरफ एयरलाइंस है, दूसरी तरफ हेडक्वार्टर है, तीसरी तरफ उनके प्रमुख और सीईओ से क्वेश्चन बन सकता है। एयर इंडिया का हेडक्वार्टर दिल्ली में है, सीईओ राजीव बंसल है सीएमडी। इंडिगो के जो आपका एक एयरलाइंस है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, गुरुग्राम हरियाणा में। वेंकट रमानी सुमंत्रन इसकी वर्तमान में सीईओ हैं। एयर इंडिया एक्सप्रेस के जो हेडक्वार्टर है वो कोची केरल में है और प्रमुख है प्रदीप सिंह खरोला। स्पाइस जेट का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में, प्रमुख हैं इसके अजय सिंह। गो एयर का जो हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में है, कौशिक खोना इसके सीईओ हैं। एयर एशिया इंडिया की बात करें तो एयर एशिया इंडिया का हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटका में है और इसके जो प्रमुख हैं वो हैं एस रामादुरई। विस्तारा के यहाँ पर वर्तमान में जो हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा और प्रमुख हैं भास्कर भट्ट। एयर एयर डेक्कन के जो वर्तमान में हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र और प्रमुख हैं G R Gopinath. Blue Dart Aviation का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, चेन्नई तमिलनाडु में और तुषार जानी वर्तमान में इसके प्रमुख हैं। पवन हंस, अभी उत्तराखंड का एक एग्ज़ाम हुआ था बारह दिसंबर को लोअर पीसीएस का, उसमें पूछा गया है कि पवन हंस क्या है, इस तरीके से कुछ क्वेश्चन आया था, पेपर आप देखिएगा। तो ये एक एयरलाइंस है और इसका हेडक्वार्टर नोएडा में है और इसके प्रमुख है BP Sharma. Fly Divine, Fly Divine एक एयरलाइन है और इसका हेडक्वार्टर इंदौर मध्य प्रदेश में है। दिनेश गुप्ता इसके प्रमुख हैं। डेक्कन चार्टर्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, बेंगलुरु कर्नाटका में और इसके जो प्रमुख हैं वो हैं जी आर गोपीनाथ। अब देखो यहाँ पर बेंगलुरु आया तो बेंगलुरु से ना एक क्वेश्चन बनता है कि जो हमारी इसरो है, भारत की space agency Indian Space Research Organisation है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो वो आपका बेंगलुरु में ही स्थित है।